हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने में हैं जब भी आप प्लेश्टोर ओपन कर रहा हैं और आप पर प्लेश्टोर ओपन करने के बाद आपको इस तरीके से लिखा हुए होना पर देखने को मिलिया सम्थिंग बहुत वार्णिंग तो आगर आप यहां पर फिल करते हैं फिर भी यह नहीं हो पा रहा है आप देख पा रहा है तो इसके लिए आपको क्या करना है और इस प्राब्लम को किस तरीकी से सौल्व कर सकते हैं चलिए जान लेते हैं अगर आपका इंटरनेट भी है और आपका इंटरनेट भी है तब ठीक है तो इसके लिए आपक तसumedora को किलियर कर देंगे जब लिए नहीं कर पा रहा है तो अब करना हैंथा हमसे चलिए बैक कर करते हैं बैक करने के बाद आपको अपने फुन की सेटिंग्स में जाना है उसके बाद में आपको search bar में लिख देना है app manager तो चलिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ app और यहाँ पर manager उसके बाद में आ जाएगा यहाँ पर उपरवाली settings इस पर आप simply click करेंगे आपको यहाँ पर app list option देखने को मिल जाएगा इस पर आप simply click करेंगे आपके जितने भी apps आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे जो कि आप देख पा रहा है यहाँ पर आप एक चीज और भी देख सकते हैं जैसे कि अगर आपका यहाँ पर gb में अगर को भी app दिखा रहा है तो आप यहाँ से data को clear कर सकते हैं ठीक है और आपके phone की storage है वो फिरी हो जाएगी आपका phone ज्यादा fast चलने लगेगा तो चलिए मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूं जैसे कि देख सकते हैं यह हमारा प्ले श्टोर हो गया तो चलिए सबसे पहले हम इसकी data को यहाँ से clear करेंगे इस पर हम simply click करेंगे और हम storage पर हम simply click कर देंगे उसके बाद में हम यहाँ 86 GB जाने कि लगबग 3 GB में यह केरमाश्टर है तो इतने का हो गया ही तो आप यहाँ से इसका data clear कर सकते हैं और यह फिर 500 MB में रह जाएगा इसी प्रकार आप यहाँ पर और भी देख सकते हैं जिसी की चलिए में स्क्रॉल कर दिया हूं यहां पर बराबर और यहां जाता है बट सब ठीक है लगबग आप देख सकते हैं 1.5 GB में है तो लगबग 3 GB लगबग 4 GB हो जाती है ठीक है तो अगर आपने data clear कर देते हैं तो यह आपका 1200 MB गहरेंगे storage की ठीक है या फिर internal mobile ठीक ह तो इस तरीके से आप data clear कर सकते हैं और आपके फोल की story जब फिर हो जाएगे उसके बाद में आप प्ले store को यहां पर open करेंगे जो हमारा play store है हमने यहां पर open कर लिया है और यह हमारा play store कुछ इस तरीके से काम करने लगा है ठीक है अगर आपको email id मांगता है तो अपनी email id यहां से आपको login कर लेना है आप उपर में आइकन देफने को मिलेगा ठीक है इस पर आप simply click करके अपनी email id यहां से login कर लेंगे तो चलिए मैं इस पर simply click करके दिखाता हूं आपको देश सकते हैं मेरी email id आने select कर लिए आटो मेटो आपकी भी आटो मेटो यही select कर लेगा नहीं करता है तब आपको अपनी email id में login कर लेना है और आपका पेले store वरफूर तरीके से काम करने लगा है जैसे कि मैं यहां पर ल इश्टॉल करता हूं ठीक है बटसप पहेँ से तरीके से आपका यह पेले श्टॉर काम करने लगे ज अगर वीडियो को लाइक करें चैनल पर नहीं है चैनल को subscribe